दोस्तो जब हमें TV channels लेने होते हैं, generally हम set-top box लेते हैं, जी हाँ, local cable से आते हैं, लेकिन आजकल जो set-top box है, satellite dishes वगेरे, वो popular हो गए है, लेकिन एक चीज़ होती है दोस्तो, जब आप set-top box लेते हो, generally वो smart नहीं होते हैं, अब दोस्तो, smart set-top box भी आ गये है, मैं आज दोस्तो, Airtel Extreme के बारे में बात करने वाला हूँ, जो एक बहुत ही interesting and smart set-top box है, सब कुछ बताऊंगा, लेकिन उसके पहले दोस्तो, अगर पहली बार हमारे चैनल पर आयो हो, तो subscribe करना मत भूलिए, bell icon बज़ेगी है, all कीजिए, ताकि हमारी वीडियो के sub-notification आपको मिल जाए, जैसे हम एक नया वीडियो अप्लोड करते हैं, जोस्तों, जब हमें office पे एक set-top box लेना था, जी हां, हमें news channels वागेर देखने होते हैं, तो हमने कहा कि ठीक है, हम एक smart set-top box लेंगे, और इसलिए हमने लिया Airtel Extreme, अब क्यों Airtel Extreme लिया, क्योंकि ये smart है, जी हमें already 3-4 बार कह चु ये हम इस्तेमाल करते हैं, अब ये जो Airtel Extreme है दोस्तों, ये दोनों भी ये जो functionality है, Android TV की and set-top box की, दोनों भी Airtel Extreme में डाल देता है, उसकी वाई से दोस्तों, आप ये जो Netflix, या फिर Amazon Prime, ये सब जो streaming OTT apps है, उसके मज़े भी ले सकते हो, at the same time you can also see all your TV channels, जी हाँ, जनरली ज set-top box में होता है, वो सब, लेकिन उसमें भी दोस्तों, जो UI आप देखोगे Airtel Extreme की, it is very very user friendly and useful, generally दोस्तों, आप अगर Android TV, Android stick वागरे लेने जाओगे, 2500 प्राइस आपको आती है, Airtel Extreme की प्राइस भी 2500 है, and I'll tell you what, Airtel के लोग आते हैं, सब install वागरे कर देते हैं, dish वागरे होना चाहिए, HDMI cable से connect कर दीजे, and you are done, basically setup उदर done हो जाता है, दोस्तों, अगर पोर्ट के बारे में बात करूँ, तो Airtel Extreme में सभी पोर्ट आते हैं, audio video के पोर्ट आते हैं, HDMI का पोर्ट आते हैं, RJ45 मतलब इंटरनेट आपको डालना है, through cable, RJ45 का भी support आता है, SD card का support भी है इसक आपको 500 channels, जो generally आपको satellite TV से मिलते हैं, वो 500 channels सो मिलते ही हैं, लेकिन दोस्तों, Android TV भी होने की वाएसे, आप 5000 apps भी उसके उपर इंस्टाल कर पाऊगे, जी हां, Google Play Store वागेर है, जहां से आप download करके इंस्टाल कर पाऊगे, जो आपको चाहिए वो, और हां, दोस्तों, बहुत का support inbuilt आता है, in fact, आपका जो phone है, दोस्तों, वो as a gamepad आप इस्तेमाल कर पाऊगे, so that functionality is also there, let's talk about picture quality and audio, जहां, बहुत important है, 4K support करता है, 4K तक आप stream कर पाऊगे, video streaming up to 4K, and yes, Dolby audio का भी support है, so audio is also quite good, anyways, दोस्तों, IPL का season चल रहा है, तो अच्छा audio quality, अच्छी video quality वागेरे चा there are different languages, local languages को support करता है, इसका मतलब, अगर you are not comfortable with English, Hindi चाहिए, Marathi चाहिए, Bengali चाहिए, तो आप convert कर पाऊ, दोस्तों, ये quick video में यही बताना था कि अगर आपको एक set-top box वागेरे लेना है, then might as well look at Airtel Xtreme, smart set-top box आपको मिलेगा, and for the price, मेरे हिसाब से, this is a really good bargain, यहां, वैसे, link में नीचे description में जरा हूँ, जरूर जाके देखिएगा, अगर आपको Airtel Xtreme के वारे में कोई सवाल है, तो जरूर मुझे comment section में पूछिए, चले दोसों, इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो दक keep track in and stay safe.